हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आपको यहां पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि अगर GAP DOWN मार्केट के बाद कोई एक पार्टिकुलर CANDLE का फॉर्मेशन होता है तो वहां पे आपको सेल साइड की तरफ नहीं जाना है, क्योंकि उस पार्टिकुलर CANDLE के फॉर्मेशन के बाद अगर आप सेल साइड की तरफ जाओगे तो वहां पे ट्रैप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तब आप लोगों के मन में ये डाउट उठ रहा होगा या क्वेश्चन उठ रहा होगा कि वो पार्टिकुलर CANDLE है कौन सा जहां पे GAP DOWN के बाद हमें सेल साइड की तरफ नहीं जाना है। तो वो मैं आपको थोड़ी देर बाद चार्ट पे ले जाके बताऊंगा, लेकिन उस CANDLE के बाद हमें सेल साइड की तरफ क्यों नहीं जाना, उसके पीछे का लॉजिक क्या है और उसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से एक्सप्लेन करूंगा। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम आईसीआईसीआई बैंक के डेली चार्ट पे आ गए। अब सबसे ज़्यादा लोगों को कंफ्यूजन रहता है टाइम फ्रेम को लेके कि यहाँ पे हमें टाइम फ्रेम कौन सा इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको डेली टाइम फ्रेम वाला चार्ट ही इस्तेमाल करना है, क्योंकि अगर हम लोअर टाइम फ्रेम में जाएंगे तो CANDLE का मैच्योरिटी उतना ज़्यादा नहीं होगा, फिर जो हम CANDLE की खोज कर रहे हैं वो CANDLE उतना ज़्यादा परफेक्ट साबित नहीं होगा। इसलिए यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम डेली टाइम फ्रेम वाले चार्ट में ही करेंगे। और इसके बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग में भी हेल्प करेगा। कैसे हेल्प करेगा? क्योंकि ये आपको एक ट्रेंड आइडेंटिफाई करके देगा। अगर आपने गलत ट्रेंड आइडेंटिफाई किया और उसके बेसिस पे इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हो तो अल्टीमेटली आप लॉस में ही जाओगे या नहीं तो ट्रैप में फंस सकते हो। तो ये आपको डायरेक्टली नहीं लेकिन इनडायरेक्टली आपको एक ट्रेंड बता करके देगा कि यहाँ से आपको सेल साइड की तरफ नहीं जाना, जो भी पोजीशंस लेना है इंट्राडे में हो या बीटीएसटी हो या फिर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में हो, आपको बाई पोजीशंस लेना है, तो उस टाइम पे आप क्या होगे, लॉस से बच जाओगे और ट्रैप से भी बच जाओगे। तो ये डायरेक्टली नहीं लेकिन इनडायरेक्टली आपको इंट्राडे ट्रेडिंग में भी हेल्प करने वाला है। तो यहाँ पे वो CANDLE है कौन सा, देखिए ये जो नीचे में छोटा सा CANDLE दिख रहा है यही वो CANDLE है। जब GAP DOWN के बाद ये CANDLE का फॉर्मेशन हो तो आपको सेल साइड की तरफ नहीं जाना है। तब आप इस CANDLE को आइडेंटिफाई कैसे करोगे, सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है। तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्योंकि ये CANDLE जो आप देख रहे हो देख के आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे। तो क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, चलिए सबसे पहले वो हम आइडेंटिफाई करते हैं। तो सबसे पहले ये जो CANDLE का फॉर्मेशन होना चाहिए, ये CANDLE का फॉर्मेशन आपका होना चाहिए डाउनफॉल मार्केट में, यानी जब मार्केट में गिरावट हो उसके बाद ये CANDLE का फॉर्मेशन होना चाहिए। पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन, ये CANDLE आपका GAP DOWN ओपन होना चाहिए। अब GAP DOWN ओपन होने का मतलब क्या है कि प्रीवियस CANDLE से नीचे इसका ओपनिंग पॉइंट होना चाहिए, इसका हाईएस्ट पॉइंट होना चाहिए, लोएस्ट पॉइंट और क्लोजिंग, चारों चीज प्रीवियस CANDLE के नीचे होना चाहिए, यानी प्रीवियस CANDLE को बिल्कुल भी टच नहीं करना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं प्रीवियस CANDLE का लो यहाँ पे और लो को बिल्कुल भी टच नहीं किया, मतलब ये CANDLE आपका GAP DOWN ओपन होना चाहिए। तीसरा, CANDLE का ओपनिंग पॉइंट और क्लोजिंग पॉइंट दोनों लगभग सेम होना चाहिए, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा डिफरेंस होगा तो वो CANDLE हमारे क्राइटेरिया को सेटिस्फाई नहीं करेगा, फिर यहाँ पे हम कुछ नहीं करेंगे। चौथा, यहाँ पे हम CANDLE के साइज को देखेंगे कि CANDLE का साइज भी आपका क्या होना चाहिए, स्मॉल होना चाहिए। यानी ये चार कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा जो CANDLE, उस CANDLE के बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे अगर वो GAP DOWN मार्केट के बाद बनता है तो। सबसे पहला क्या है, डाउनफॉल मार्केट में बनना चाहिए। दूसरा, GAP DOWN ओपन होना चाहिए। तीसरा, ओपन इक्वल टू क्लोज होना चाहिए। चौथा, CANDLE का साइज छोटा होना चाहिए। और पांचवा, एक और चीज डाल सकते हैं कि इससे जो प्रीवियस CANDLE है वो आपका रेड होना चाहिए, ये भी बहुत जरूरी है। प्रीवियस CANDLE आपका रेड CANDLE होना बहुत जरूरी है। तो ये पांच पॉइंट आपको ध्यान रखना है और इसी पांच पॉइंट के बेसिस पे हम GAP DOWN के बाद जो CANDLE फॉर्मेशन होगा उसको हम आइडेंटिफाई करेंगे और उसके बाद हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे। तो चलिए अब हम पीपीटी पे चलते हैं और इन दोनों सेट ऑफ CANDLE को आइडेंटिफाई करते हैं और कुछ डिटेल्स वहां भी समझने की कोशिश करते हैं, फिर हम चार्ट पे आएंगे और, और भी आगे का डिटेल्स मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। अब यहाँ पे देखिए, आपको यही दो सेट ऑफ CANDLE आइडेंटिफाई करना। सबसे पहले ऊपर वाला CANDLE क्या होना चाहिए, रेड होना चाहिए। दूसरा CANDLE आपका क्या ओपन होना चाहिए, GAP DOWN ओपन होना चाहिए। मार्केट का ट्रेंड कैसा हो, मार्केट का ट्रेंड डाउनफॉल हो। उसके बाद CANDLE का ओपनिंग और क्लोजिंग बराबर होना चाहिए, ओपन इक्वल टू क्लोज होना चाहिए और CANDLE का जो साइज है वो आपका स्मॉल होना चाहिए। अब देखिए ये सेट ऑफ CANDLE है, पूरा क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर रहा है। जो पांच कंडीशन मैंने बताया था पांचों कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। CANDLE का साइज भी छोटा है, ओपन इक्वल टू क्लोज भी है। तो अब देखिए GAP DOWN ओपन हुआ है। अब इसके बाद क्या होगा, अब इसके बाद जो भी लोग यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाएंगे, मैक्सिमम लोग यही करते हैं, GAP DOWN के बाद जो भी CANDLE फॉर्म होता है उसके बाद वो सेल साइड की तरफ जाना इनिशिएट करते हैं, क्योंकि लगता है कि मार्केट का ट्रेंड निगेटिव है, मार्केट और नीचे जाएगा। तो जो भी लोग सेल करेंगे वो क्या होंगे, ट्रैप में फंसेंगे और अल्टीमेटली क्या होगा, उनका लॉस होगा। अब यहाँ पे इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ पे हमें क्यों नहीं सेल साइड की तरफ जाना। अब देखिए मार्केट काफी तेजी से नीचे साइड की तरफ आ रहा, ठीक है। मार्केट ने GAP DOWN लिया और GAP DOWN को सस्टेन भी किया, यानी जहां पे ये ओपन हुआ उसको सस्टेन भी किया। लेकिन एट द सेम टाइम क्या हुआ, जिस प्राइस पे ओपन हुआ है वहीं पे आके क्लोजिंग दिया है।
मतलब क्या है कि इसका जो डाउनफॉल मोमेंटम है वहां पे जबरदस्त ब्रेक लगा, यानी एक इमरजेंसी ब्रेक लगा है। और इमरजेंसी ब्रेक कौन लगा है? इमरजेंसी ब्रेक लगाया गया है बायर्स के द्वारा। मतलब यहाँ पे बायर्स ने अपना क्या दिखा दिया, बायर्स ने अपना प्रेजेंस दिखा दिया, दिखा दिया कि बायर्स भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। अब जब देखिए बायर्स एक्टिव हो जाते हैं तो क्या होता है, जनरली मार्केट का बॉटम फॉर्मेशन वहीं पे हो जाता है और यहाँ से क्या होता है, मार्केट आपका रिवर्सल दिखा के अपसाइड की तरफ जाता है। तो यही कॉन्सेप्ट है जिसके बेसिस पे हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे। और देखेंगे जब ये CANDLE का फॉर्मेशन होगा, नीचे साइड में आपको अच्छा खासा टेल देखने को मिलेगा और ऊपर में जो टेल होगा इसका साइज छोटा होगा, मतलब नीचे में टेल ज़्यादा है। मतलब क्या हुआ, यहाँ पे हमें रिजेक्शन देखने को मिला है, वो भी कहाँ से, रिजेक्शन फ्रॉम बॉटम। और रिजेक्शन फ्रॉम बॉटम का इंडिकेशन दे रहा है कि क्या यहाँ पे जो बायर्स हैं वो भी अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहे हैं। अगर बायर अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा, मतलब आने वाले टाइम में बायर्स मार्केट को टेक ओवर कर सकता है, और जैसे बायर्स मार्केट को टेक ओवर करेगा क्या होगा, मार्केट का डायरेक्शन अप साइड की तरफ होगा। इसलिए GAP DOWN के बाद अगर ऐसा CANDLE का फॉर्मेशन होता है तो ये हमें क्या हिंट करता है, ये हमें हिंट करता है कि यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन हो गया है। और बॉटम फॉर्मेशन होने के बाद अगर आप सेल साइड की तरफ जाओगे तो ट्रैप नहीं होगे, तो क्या होगे, लॉस नहीं होगा, तो और क्या होगा। तो यही रीजन है, यही इसके पीछे का लॉजिक है, कॉन्सेप्ट है, जिसके बेसिस पे हम आगे काम करेंगे। चलिए वापस से चार्ट पे चलते हैं और उसके बेसिस पे हम एंट्री पॉइंट क्या होगा, स्टॉप लॉस क्या होगा, टारगेट प्राइस क्या होगा, वो सब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो यहाँ पे हम वापस से कहाँ पे आ गए, आईसीआईसीआई बैंक के डेली चार्ट पे। अब देखिए यहाँ से मार्केट का गिरना स्टार्ट हुआ, ये लगभग मार्केट आपका 740 के लेवल से गिरना स्टार्ट किया और ये गिरते हुए कहाँ पे आ गया, लगभग आपका 700 टू 680 के लेवल पे आ गया। और सबको पता ही है कि आईसीआईसीआई बैंक का इसी लेवल के आसपास एक तगड़ा सपोर्ट लेवल है और अगर ये फॉर्मेशन सपोर्ट लेवल के पास होता है तो इसका इंपॉर्टेंस और ज़्यादा हो जाता है और इसका एक्यूरेसी लेवल तब इंक्रीज होकर आपका 80% टू 90% हो जाता है। यानी उसके बाद 80 टू 90% आप कंफर्म हो जाइए कि यहाँ से मार्केट क्या दिखाएगा, रिवर्सल दिखाएगा। यानी ये CANDLE फॉर्म होने के बाद हमें रिवर्सल देखने को मिलेगा और इसके बाद मार्केट आपका अपसाइड की तरफ निकलेगा। और ये तो सबको पता है आईसीआईसीआई बैंक का सपोर्ट लेवल 700 से 680 करीब, यानी सपोर्ट लेवल के पास फॉर्मेशन हुआ है, मतलब अब यहाँ पे हमें और ज़्यादा श्योरिटी मिल गया कि मार्केट यहाँ से रिवर्सल लेगा, अपसाइड की तरफ जाएगा। तो अब हम यहाँ पे इसका फायदा कैसे उठा सकते हैं, क्योंकि हमें मार्केट का डायरेक्शन तो पता चल गया। तो सबसे पहले इस CANDLE के हाईएस्ट पॉइंट को हम नोट करेंगे। जैसे ही प्राइस इस CANDLE के हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, वो क्या बन जाएगा मेरा, वो बन जाएगा एंट्री पॉइंट, यानी वहां पे हम बाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद इस CANDLE का लोएस्ट पॉइंट जो भी होगा वो हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे आपको एक और चीज़ ध्यान देना है कि इस CANDLE के बाद जो भी CANDLE फॉर्म होगा वहाँ पे थोड़ा बहुत भी हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा। एज ए रिजल्ट जो इसके बाद CANDLE का फॉर्मेशन होगा वो भी इसके नीचे लो बना सकता है, तो उससे कोई डरने वाली बात नहीं है। तो ये CANDLE या फिर इसके बाद जो भी CANDLE फॉर्म होता है उस दोनों में जो भी लोएस्ट पॉइंट रहता है उसको हम एज ए स्टॉप लॉस के रूप में काउंट करेंगे अगर वैसा सिचुएशन आया तो। और जनरली वैसा सिचुएशन हमें कई बार देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे मल्टीपल एग्जाम्पल लेंगे और शायद वो सिचुएशन देखने को मिल भी जाए। तो जैसे ही प्राइस इसके ऊपर निकला, यहाँ पे मेरा एंट्री पॉइंट हो गया, एस एल ये हो गया। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल को हम यहाँ पे टारगेट प्राइस के रूप में ले सकते हैं, यानी प्रीवियस स्विंग हाई को यहाँ पे हम टारगेट प्राइस के रूप में ले सकते हैं, जो कि देख सकते हैं ये है। तो ये मेरा क्या बन जाएगा टारगेट प्राइस, जो कि लगभग आपका 740 के आसपास बन जाएगा, यानी जहाँ पे मार्केट गिरना स्टार्ट किया था। उसके बाद और ऊपर अगर हम जाते हैं तो आपका ये एक 760 करीब बन जाता है, और उसके बाद 780 और फिर आपका 800 के आसपास। तो इस तरीके से ग्रेजुअली आप अगला swing high swing high level को अपना टारगेट के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे जो भी काम करना है आपको ट्रेलिंग एसएल यूज करके करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारा कुछ क्लियर हो गया, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, बस आपको ये पैटर्न को आइडेंटिफाई करना, जो पांच क्राइटेरिया मैंने बताया था वो पांच क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए। उसके अलावा अगर ये सपोर्ट लेवल के पास बनता है तो फिर इसका एक्यूरेसी लेवल आपका 80 टू 90% हो जाता है। फिर आप इसके बेसिस पर डेफिनेटली बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हो। और देखिए यहाँ पे उसके बाद मार्केट आपको अपसाइड की तरफ गया और ऑल द वे आपका 800 के लेवल को टच किया, यानी जो हमारा target one, target two, target three था, सारे टारगेट को हिट करते हुए काफ़ी ऊपर निकला है। यानी लगभग यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि 120 पॉइंट, यानी लगभग आपका 10 टू 15% का रिटर्न दे दिया शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में। तो यहाँ पे हम और एग्जांपल देखते हैं। अगला एग्जांपल हम आते हैं निफ्टी में। यहाँ पे अगर आप देखें तो थोड़ा सा मैं इसको एडजस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए ये दोनों सेट ऑफ CANDLESTICK है जैसा हमें चाहिए था। क्या हो रहा, मार्केट का ट्रेंड डाउन साइड की तरफ है, बिल्कुल है डाउन साइड की तरफ। उसके बाद ये GAP DOWN ओपन हुआ है, ओपन इक्वल टू क्लोज दोनों बराबर है, CANDLE का साइज भी छोटा है। और ये CANDLE आपका कहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है, ये CANDLE का फॉर्मेशन हुआ है 15,700 के आसपास, यानी यहाँ पे भी ये फॉर्मेशन किया है सपोर्ट लेवल के आसपास। और जैसे ही सपोर्ट लेवल के आसपास इस तरह का CANDLE का फॉर्मेशन होगा, हमारा एक्यूरेसी लेवल कहाँ पे चला जाएगा, 80% से ऊपर चला जाएगा। यानी इसके बेसिस पे हम आराम से रिवर्सल के लिए प्ले कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए मैंने क्या बोला था, इससे प्रीवियस एग्जाम्पल में बोला था कि अगले CANDLE पे भी सेलिंग प्रेशर रहेगा, हो सकता है उसके कारण से जो हमारा स्टॉप लॉस है वो इस CANDLE के नीचे चला जाए, यानी इस CANDLE का लो है उसके नीचे अगला CANDLE अपना लो बना दे। तो यहाँ पे हमें जो स्टॉप लॉस रखना है, दोनों में से लोएस्ट पॉइंट जो भी होगा, इस CANDLE का लोएस्ट पॉइंट है तो ये हमारा एसएल बन जाएगा, ठीक है। अब हमें एंट्री कहाँ पे लेना, इसके हाईएस्ट पॉइंट के ऊपर। तो जैसे इसके हाईएस्ट पॉइंट के ऊपर निकला है, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अब यहाँ पे पहले ये लो बनाएगा तभी ऊपर जाएगा, ऐसा नहीं है कि ऊपर जाके फिर लो बनाएगा फिर आपका ऊपर जाएगा, नहीं है। पहले ये नीचे आता लो बनाएगा फिर आपका अप साइड की तरफ जाएगा और उसके बाद हाई के करीब क्लोजिंग देगा। तो यहाँ पे हमने एंट्री ले लिया और एसएल मेरा वेल डिफाइन हो गया। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो पहला स्विंग हाई ये हो गया, दूसरा स्विंग हाई आपका ये हो गया, तीसरा स्विंग हाई ये हो गया। तो इस टारगेट को भी हिट किया और इस टारगेट को भी हिट किया, यानी हमारा यहाँ पे टारगेट वन, टारगेट टू और टारगेट थ्री तीनों को हिट किया, यानी ऑल द वे यहाँ से मार्केट आपका 18,000 करीब गया था। और ये जो फॉर्मेशन हुआ था आपका मार्च 2022 में निफ्टी में फॉर्मेशन हुआ था। आप वहां पे जाके ये सारा डिटेल्स खुद से भी चेक कर सकते हो। तो देखिए कैसे हमने GAP DOWN के बाद एक पार्टिकुलर CANDLE के बेसिस पे हमने रिवर्सल आइडेंटिफाई कर लिया। यहाँ पे ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, बस आपको ये CANDLESTICK आइडेंटिफाई करना है। अब आप ये कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो, मैनुअली करना पड़ेगा, इसके लिए मेहनत करना पड़ेगा, तभी जाके यहाँ पे आपको इतना ज़बरदस्त पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा और तभी काफ़ी आप अर्ली और सही टाइम पे रिवर्सल को आइडेंटिफाई करके उसके बेसिस पे प्ले करके प्रॉफिट बना सकते हो। अब यहाँ पे देखिए हम निफ्टी के डेली चार्ट में ही हैं। अब यहाँ पे भी हमें इस तरह का पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिला रिसेंटली, यानी लगभग आपका एक दो दिन पहले ही पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिला। एग्जैक्ट डेट क्या मैं आपको बता देता हूँ, एग्जैक्ट डेट है आपका 17 जून 2022। अब यहाँ पे देखिए मैंने क्या बोला था, मैंने आपको पांच क्राइटेरिया बोला था। मार्केट आपका डाउन ट्रेंड में होना चाहिए, डाउन ट्रेंड है। दूसरा क्राइटेरिया क्या होना चाहिए कि GAP DOWN ओपन होना चाहिए और उस CANDLE का जो हाई है, लो है, क्लोज है, सब उस पार्टिकुलर CANDLE से नीचे होना चाहिए, यानी उससे पहले जो भी CANDLE है उससे नीचे होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे इस CANDLE का जो हाई है इस पार्टिकुलर CANDLE को टच कर दिया, मतलब जैसे इसको टच किया जो मेरा क्राइटेरिया था वो सेटिस्फाई नहीं हुआ, तो यहाँ पे हम इसके बेसिस पे रिवर्सल के लिए नहीं जाएंगे। हो सकता है इसके बाद भी रिवर्सल दिखा दे और देख सकते हैं रिवर्सल थोड़ा बहुत आया भी है, लेकिन ये हमारे कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं किया। यहाँ पे जो हमारा एक्यूरेसी लेवल है वो उतना ज़्यादा नहीं होगा, यहाँ पे हो सकता है तुक्के पे मार्केट ऊपर चला भी जाए, लेकिन जो हमारा क्राइटेरिया है उसको सेटिस्फाई नहीं किया, इसके बेसिस पे हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। तो कहाँ पे नहीं करना है ये भी आना चाहिए आपको, और किस पार्टिकुलर सिचुएशन पे ये जो क्राइटेरिया है फिट नहीं बैठता ये भी आपको पता होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पे हम और एग्जांपल देखते हैं ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे अब हम एक और दिग्गज बैंक पे आते हैं, एच डी एफ सी बैंक, इसके डेली चार्ट को देखते हैं। अब यहाँ पे क्या है, देखिए मार्केट का ट्रेंड ऑटोमेटिकली पहले से ही निगेटिव साइड की तरफ है, ठीक है। उसके बाद मार्केट यहाँ पे आपका GAP DOWN ओपन हुआ है और यहाँ पे GAP DOWN जो CANDLE फॉर्म किया उसका कलर आपका ग्रीन है। तो नीचे वाला जो CANDLE है उसके कलर से हमें कोई मतलब नहीं है। हमने क्या बोला था कि इससे प्रीवियस इस CANDLE का कलर क्या होना चाहिए, रेड होना चाहिए। इस CANDLE के कलर से हम समझौता नहीं करेंगे, नीचे वाला रेड हो या ग्रीन हो उससे हमें ज़्यादा कोई फर्क पड़ता नहीं है। क्यों नहीं फर्क पड़ता है? क्योंकि ओपन इक्वल टू क्लोज लगभग बराबर ही है, तो वहाँ पे रेड हो या ग्रीन हो ज़्यादा कोई मैटर नहीं करता है। यहाँ पे जो हमारा पांच क्राइटेरिया था सबको सेटिस्फाई कर रहा है।
तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस CANDLE के लोएस्ट पॉइंट को एसएल के रूप में काम करेंगे और जैसे प्राइस इसके ऊपर निकला ये हमारा एंट्री पॉइंट हो जाएगा बाई साइड की तरफ। और उसके बाद अगला जो भी स्विंग हाई, यानी पहला स्विंग हाई यही है, यानी मेरा ये टारगेट वन हो जाएगा, दूसरा स्विंग हाई ये रहा, ये हमारा टारगेट टू हो जाएगा, तीसरा स्विंग हाई काफ़ी ऊपर है तो ये हमारा टारगेट थ्री होगा। यहाँ पे टारगेट थ्री को हिट नहीं किया, लेकिन टारगेट वन और टारगेट टू को इसने आसानी से हिट किया। यानी यहाँ पे हम जो एंट्री कर रहे हैं लगभग आपका थर्टीन हंड्रेड के आसपास एंट्री कर रहे हैं और टारगेट प्राइस टच किया लगभग आपका फोर्टीन हंड्रेड का, यानी लगभग आपका सौ पॉइंट का यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। सौ पॉइंट का मतलब है कि लगभग यहाँ पे सेवन टू एट परसेंट का रिटर्न मिला, वो भी कुछ दिनों में। तो देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त और सटीक तरीके से ये रिवर्सल को हमें आइडेंटिफाई करके दे रहा है। और साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत सारे लोग इसके बाद जो सेल साइड की तरफ जाते हैं वो ट्रैप में फंस सकते थे, यानी जहाँ पे लोग ट्रैप में फंसते हैं और जहाँ पे लोग नुकसान करते हैं, इन दोनों के जगह पे आप क्या कर रहे हैं, आप यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट बना रहे हैं। तो इसके कारण से क्या होगा, आपका जो ओवरऑल ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल है वो भी आपको इंक्रीज होता हुआ दिखेगा, यानी लॉसेस आपको कम होगा और प्रॉफिट आपको ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देखते हैं टीसीएस का। टीसीएस के अगर हम यहाँ पे एग्जांपल को देखें तो यहाँ पे है, चार्ट कुछ ज़्यादा स्ट्रेच हो गया, इसको हम अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, मार्केट आपका GAP DOWN ओपन हुआ है और जो प्रीवियस CANDLE, जो लोएस्ट CANDLE है, जो सबसे नीचे CANDLE का फॉर्मेशन हुआ है, उसका हाई ओपन क्लोज सारा का सारा नीचे है। लेकिन पांचवा क्राइटेरिया क्या था, ध्यान दीजिए, CANDLE का साइज वो क्या होना चाहिए, वो स्मॉल होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो CANDLE का साइज है वो क्या है, CANDLE का साइज है बिग है, इसलिए ये हमारे क्राइटेरिया को सेटिस्फाई नहीं करेगा, इसको भी हम यहाँ पे अवॉइड करेंगे। यानी जो पांच क्राइटेरिया बताया उसको आप स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिए तो यहाँ पे आपका ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल काफ़ी ज़्यादा बना रहेगा। अगर आप उसको स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं करोगे तो ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल उतना ज़्यादा नहीं बना रहेगा। अब इस पार्टिकुलर सिचुएशन में भी रिवर्सल दिखा है, यानी ऑल द वे आपका 3000 के लेवल से 3200 के आसपास गया है, रिवर्सल दिखाया है, लेकिन ये हमारे क्राइटेरिया को सेटिस्फाई नहीं किया, इसके बेसिस पे हम ट्रेड नहीं लेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको यह सारा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और इसी तरीके का डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट मैं आपको सिंपल तरीके से बताने की कोशिश करता हूं ताकि आपको आसानी से सबको समझ में आ जाए और आप ट्रैप और नुकसान से बच सकें और ट्रैप और नुकसान की जगह पे आप प्रॉफिट बना सकें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।